Hello guys, good morning, welcome back to my new blog. तो चलिए करते हैं एक और ब्लॉग की शुरुआत। और मेरी तबीयत पहला तो ठीक है, दवाई तो लेते रहना ही है, तो मैं लेट रही थी, सोचा उठ लूँ क्योंकि मेरा ही आराम है हल्का हल्का, दवाई लिए तो आराम हो जा है। तो रितिका ने दाल धर रखी है और है ना, मैंने सोचू थी मैं मतलब मेरा घना भी होना तो मैंने न्यू कहनी पड़ा है कि मैं ठीक हूँ, क्योंकि बच्चे के पेपर चल रहे हैं और उनका टेंशन हो जाएगी रितिका का तो खास कर रहनी का भी गाइज, क्योंकि बच्चे हैं छोटी छोटी बात आपने सोचा मम्मी की तबीयत ख़राब है तो ले हम काम कर दें दोनों, इस मारे तो मैं ठीक हूँ। रितिका ने दाल धर दी थी, तई छोक लगाऊंगे सोमवीर जी। और चलो मैं भी कुछ किचन में करवा दूँ। और मैंने यार बैठी बैठी नए मतलब ले लिया था कि मेरे ती पालक लेकर आ जाओ और मैं काट दूंगी, तब मैंने पालक भी काट दिया है। आज बनाऊंगे दाल पालक और रोटी। तो मेरा भी मन कर रहा था और सोमवीर जी का भी कई दिन तक मैं थे कि दाल पालक बनाइए, तो शाम ने मैंने छाट के धर दी थी दाल, वो पालक सॉरी। तो चलो चलते हैं किचन में। और मैंने जर्सी वर्सी पहन रखी है, तो मिलते हैं, मिलते क्या है दिखाती हूँ आपको कि किचन में टमाटर वमाटर काट दिए हैं, सोमवीर जी लाग रही हैं। तो गाइस टमाटर भी काट दिए हैं और यो चमनप्राश का डिब्बा मना चाहिए है तो मैं का धो दियो। हेलो जी, <laughs> गुड मॉर्निंग। और ये पालक मैंने काट कर दे दिया था, दिखाइए कितना मियाँ मियाँ काट रखा है ना, क्योंकि दाल में पड़ेगा गाइस। और दाल भी बन गई है, तो छोक लगाओगे <laughs> एक बार छोक दो। मौसम बारिश से का हो रहा है, सोचा बाहर घूमूं हूँ, चलो दिन में और दिखाऊँ आपने दोबारा। तो पेड़ पौधे एक बार इतने बढ़िया वाले हो रहे हैं, धूप भी ना निकल रही। तो ये है टमाटर पुदीना, ये भी टमाटर, और ये फूल फाला के हैं, इनकी भी मैंने देखो कितनी प्यारी छटाई कर रखी है ना, कति गोल इनकी मैंने ये न्यू बढ़िया लगा, वे सीख से लिकड़े और बढ़िया ना लगते, तो इस मारे में इनकी न्यू छटाई कर दिया करूँ। सारे पेड़ पौधे नला रखे हैं। और ये है कड़ी पत्ता, कोई ना फेर हो जाएगा। और ये वो बताई थी आप तो इसके अजीब सा हो रहा था यो भी, तो यो भी कटवा दिया सारा ही। और देखो इसमें की बार ना वे नहीं आए, वे गोल गोल ऑरेंज बोला कर जो ना, तो इसमें नरे ऑरेंज से लग करते। और यो भी फूल का है, और इसमें भी फूल आवा है, गुड्डल का है यो, इसमें अलग तरह के फूल आवा है लेकिन और कलर के। और ये गुलाब, और यो भी कोई पौधा ही है, मतलब सजावट का ही। एक यो वो इतना बड़ा हो रहा है पर यो इतना छोटा सा, इसमें भी वो छोड़ दिया क्योंकि इसमें भी हल्के हल्के पत्ते से दिखा है वह कि निकलेंगे, उम्मीद है। और एक ये है, देखो कितना बढ़िया खिल रहा है फूल सा, यो भाभी ने दिया था मेरे ते ही, ग्रीन ग्रीन। और यो खाली है तो इसमें टमाटर लगवाऊंगी वे, जो कि पुदीना टमाटर इकट्ठे हो रहे हैं। और ये पौधे देख लो सारे, यो छुई मुई का है तो यो भी ना काटा मना के इसमें भी मतलब लग है वो सा, मतलब आसारक निकल जाएंगे। और इसमें वाइट फूल आए रहे हैं और यह इतनी बड़ी होगी। और ये भी नए आन लगे, वो भी गुडल का है, इसमें नए आन लगे पर ये पत्ते जो करते जाडे के मारे उड़ से हो जाया करना तो न्यू है, कोई ना यो भी हो जाएगा। ये फिर तो टमाटर है। और यो भी ये छोटे छोटा मतलब यो भी साय हो रहा जो जाडे की मारता है। और याड़े भी मतलब गुलाब है। एक ये है, इस यो भी कति बढ़िया वाला करा है, इसका कलर मैंने बहुत प्यारा लगा है। एक ये है, ये है ना कम से कम भी छः छः सात सात साल पुराने पौधे हैं गाइस। <laughs> ये मैंने सोमवीर जी ते भी बिना बुझे लगवा दिए थे ये पौधे, <laughs> पर फिर बहुत खुश हुए थे। और ये एलोवेरा देखो ऊपर तो इतना बढ़िया हो रहा है, ये पौधा के बीच में था ना यो किसा हो रहा है। और ऊपर के देखो कितने मतलब हैवी है ये। ये नींबू का और ये गुलाब, गुलाब देखो कितने सारे खिल रहे हैं ना, और नरी सारी कली भी आन लग रही है। और यो देखो इसमें तो इतने फूल आवे हैं दिन प दिन, बूझो मत। और मौसम धूप नहीं निकल रही आज, धूप नहीं निकल रही बिल्कुल भी। <laughs> तो मैंने सोची थोड़ी देर बाहर घूम लूँ, ये थोड़ा सा फर्क सा लग गया है। तो ये पौधे ना मैंने सोमवीर जी तभी ना ही बताए <laughs> लगवा लिए थे, क्योंकि ना मेरे ती ना सूट के पैसे दिए सोमवीर जी ने, और मैंने ना सूट के पैसा के नाम के ना ये इतने सारे पौधे लगवाए थे जब। और है ना एक भी पौधा ऐसा नहीं है जो कि खराब होया, एक होया है जो कि वे ऊपर ना मिर्च थी चिल्ली रॉकेट के बताऊं थे उनने, वो पौधा खराब होया खाली ना, तो सारे के सारे न्यू के न्यू है। और ये पौधे सदाबहार थे कि वो न बोला कि महंगे लगेंगे, तो लगा दे भाई जिसे भी लागे जो भी लागे। ये सूट के पैसा के लगवाए थे उन्होंने।
अपना सूट ना सिलवाया फिर मैंने। सोमवीर जी ने बोले कोई बात ना लगवा लिए तो सूट भी सिलवा लिए। मैं कहा ना मेरा जी ना करता, पर मैंने भी पौधे लगवा लिए। यो भी ये वाला एक दो तीन आपने गिनवाऊँ <laughs> और चार एक यो, और इनमें है चार, एक गुड्डल का पाँच, और एक ये पौधे से थे छः, और एक बार लाग रहा है सात, और एक ये लगवाया था आठ, और एक ये लगवाया था नौ, और दसवां मतलब मेरा ख़राब हो गया, दसवां ख़राब हो गया था। तो ये घने महंगे लगे थे उस टाइम पे, कोई नहीं, पर मेरे साथ ये इतने साल तक, और साथ भी न्यू है क्योंकि सोमवीर जी ने इनकी देखभाल करी है। मन तो ये लगवाए पीछे सालक संभाले होंगे ना, तो पाँच छः साल तक है ना सोमवीर जी रे संभालन लाग रहे हिन। उसके बाद जो करते मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी इस मारे, तो चलिए बतेरी घूम ली हूँ, सांस चढ़ जाएंगे और लेट जाऊँ ना तो फिर बुखार सा हो जाएगा और फिर छो आऊँगी, घूमेंगे वीडियो देखेंगे। जब घूमन लाग रही थी क्योंकि वे भीतर लाग रहे हैं और मैं यार लेट रही हूँ आराम तक। तो चलिए गाइस मिलते हैं और जो भी कुछ होगा आपके साथ शेयर करते हैं, थोड़ा थोड़ा करती रहूँगी गाइस, जो भी जितना भी मेरे तो हो सकेगा उतना, क्योंकि मैंने सोचूँ कि वीडियो ना छोड़ूँ बीच में एक भी, और मेरे सिवा कोई बनावे को ना, तो यह जिम्मेवारी मेरी है और मैंने अपनी ये जिम्मेवारी पे ये उठाया था, मतलब कि भाई मैं खुद बनाऊंगी। और बच्चा के तो वैसे भी पेपर है, उन्हें तो वैसे भी डिस्टर्ब नहीं कर सकती। एडिटिंग वेडिटिंग भी मैं मतलब अपने आप ते करूँ हूँ, पहला ना थी, सीख लिया सब कुछ, तो आपके लिए बस। तो चलिए मिलते हैं। दाल भी बन गई है गाइस, और अचार देखो कितना बढ़िया वाला बन रहा है। लस्सी भी ले ली है, रितिका की भी रोटी ले ली है, और ये है खीरे भी काट लिए हैं, और सबकी लस्सी भी ले आई हूँ। तो खा लो आप भी खाना गाइस। तो गाइस चाय वाय पी ली थी हमने, और चाय दो बार बना ली, दो बार पी ली। और भीतर है ना बहुत ज़्यादा गदर खिंड रहा है, क्योंकि आज मैं बड़गी सूटा में <laughs> सूट साट सिलवान तई, मतलब मेरे कई सूट हो रहे हैं, कई के घने सारे हो रहे हैं। तो रितिका नु कहती मम्मी काट ले काट ले सिमवाने हैं, क्योंकि आगे ईब घूमन भी जाना है कई जगह, तो बने रहना हमारे साथ। मैं सोची चाबी पूरी होगी, तो बने रहना और पूरा पूरा ब्लॉग देखते रहना कि आगे हम ट्रैवल भी करेंगे अब। तो इस बारे में एक बार सूट समा समा कर धर लियो अपने, जो कि मना ज़रूरत है उनकी। तो भीतर का थोड़ी देर में संगवाऊंगी। सूट मैंने कुछ तो भेज दिए हैं टेलर का, हनी दिया यार, कुछ और दे आने हैं तभी मैं और दे आऊँगी, क्योंकि नाप आप तो रवा है टेलर दो पहला। तो चलिए चलते हैं किचन में। और दाल बनाई थी सुबह, दाल पालक आपने देखी होगी, तब आ गई बच। बर्तन वर्तन रसोई बिल्कुल क्लीन है। तो हाँ, दाल बच रही थी, सुबह बनाई थी दाल पालक, तो दाल बच रही थी, तो मैंने सोची कि इब चावल बना लूँ थोड़े से, तो चावल बना लिए, क्योंकि फिर अगर जो बासी बच गई तो उन्हें कोई खावा कौन है, और दाल गैला तो मतलब चावला गैला तो दाल ख़त्म भी हो जाएगी, तो इस हमारे तो और दिखाती हूँ आपको। सुबह दाल पालक बनाई थी और इनके दोस्त है योगेंद्र जी, उनने फिर ढेर सारी पालक भेज दी ऑर्गेनिक। तो thank you जी, पालक आलू पालक खाने का मेरा बहुत मन था। सुबह सोमबीर दाल बना ले, दाल पालक, तो मन सोची चलो कोई नहीं, दाल पालक भी ठीक है, तो ये बनाऊंगी मैं आलू पालक, क्योंकि दोबारा तो पालक आ गई है। तो मना आलू पालक की सब्जी है ना बहुत टेस्टी लगा करे, इस मारे सुबह बनाऊंगे आलू पालक। तो काम वाम सारा कर दिया है। और रितिका, रितिका पढ़ पढ़ा ली है, एक थोड़ी देर करेगी आराम, अब हम देखेंगे थोड़ी देर टीवी टावी। और मैं अब बिल्कुल ठीक हूँ <laughs> क्योंकि मैंने एक टाइम की दवाई मिस कर दी है, तो मेरा बिल्कुल आराम है आज, कति प्रॉपर ठीक हूँ मैं, भगवान की दया से ठीक होगी। चलो तो ईब के करूँगी, ईब बस वो पिछला कमरा संगवाना है थोड़ा सा, रोटी राटिया का हो ही गया, चावल। तो चलिए गाइज, और हाँ मैं सुबह बताऊँ थी ना <laughs> कि वे सूट सूटा के उसमें मैंने ये पौधे समाए थे, तो गाइज उनके बदले में दो सूट सिलाए, क्योंकि नु बोले के मतलब कोई औरत होगी सा के जो सूटा ना छोड़ गए और पौधे लगवा दिए सूटा के पैसे के, तो इस खुशी में डबल पैसे मिल लेते मैंने। तो चलिए गाइज आज के ब्लॉग को करते हैं यहीं पर समाप्त, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Bye, good night.